नमस्कार दर्श न्यूज में आप सभी दर्शकों का स्वागत है मैं प्रितिदयाल आपके साथ बिहार में लोकसभा का चुनाव बेहद रोमांचक हो गया है ऐसे में मुंगेर लोकसभा शेतर होट सीट बना हुआ है और हो भी क्यों ना बाहुबलियों की धमक जो देखी जारी है एक तरफ जहां NDA प्रत्याशी की बात करें तो जेडियों के राजीव रंजल सिंग और फ्लैलन सिंग को टिकेट दिया गया है तो वही दूसरी ओर महागडवंदन की ओर से RGD के प्रत्याशी अनिता देवी चुनावी मैदान में है इसके अलावे मुंगेर के चुनावी मैदान में पहला ट्विस्ट तो तब आया जब मुकामा के बाहुबली नेता अनन्द सिंग पैरोल पर मुंगेर में वोटिंग से पहले ही जेल से बाहर आ गये है इसके साथ ही ललन सिंग की जीत का दावा कर रहे है साफ तोर पर अनन्द सिंग का कहना है कि ललन सिंग पाच लाख वोटों से जीतने वाले हैं तो वहीं दूसरी ओर आरजेडी की बात करें तो उमिद्वार अनिता देवी बाहु बली देता अशोक महतो की पतनी है अशोक महतो भी कुछ महीने पहले जेल से बाहर आए और उन्होंने चुनाव लड़ने के लिए खरमास महीने में ही शादी कर ली जिसके बाद आरजेडी सुप्रेमो लालुप्रसाद यादव ने अशोक महतो की पतनी अनिता देवी को मुंगेर से टिकेट दिया लगतार अपनी अपनी जीत के लिए सभी प्रत्याश्यों की ओर से प्रचार प्रसार किये जा रहे हैं लेकिन इस बीच एक और ट्विस्ट मुंगेर लोकसभाश शेत्र में आ गया है जिसके बाद कहा जा रहा है कि यहां मुकाबला अब त्री कोनिय होने वाला है देसल मुंगेर में अब एक निर्दलिय उमिद्वार ने एंट्री मार ली है इसके साथ ही एर कंडिशन का छाप भी दे दिया गया है बता दे कि सनातन धर्म को बचाने और उसे विस्तार करने साथ ही मुंगेर के विकास की रफ्तार को बढ़ाने के लिए निर्दलिय प्रत्याशी के रूप में पंकच कुमार ने एंट्री मार दी है इतना ही नहीं चुनावी मैदान में उतरते ही पंकच कुमार ने अपने विरोधी प्रत्याशियों को निशाने पर ले लिया है ललन सिंग के साथ साथ अशोक महतो को भी निशाने पर लेते हुए बड़ी बात कह डाली है आप खुद सुन लीजिए हमने कवाखनार को सिव भूबभा समय क्या आनसानन है तो इसका मतलब से बिलॉंग नहीं करके हैं साथान्दर्म हम तो कल भी स्टेट्मेंट दिये थे कि उन्होंने पॉलिटिकल सनलक्षन लेने के लिए उन्होंने साधी की तो साधी किये तो उनका दामपत्य जीवन सुखी भीते ये मैं इस वर से कामना करता हूं पर ये कैसा सनातन धर्म है जो खरमास में भी मतलब कि साधी कर लेते हैं तो मेरा तो मनना है कि वो सनातन धर्म से नहीं है और ह हम जहां तक हम बात है हम हिंदू की बात करते हैं और सिरा सिरी मेरा यही नारा है जो हिंदू हित की बात करेगा वही देश पर राज करेगा तो आपने देखा कि किस तरह से ललन सिंग और अशोक महतो को निशाने पर लेते हुए जम कर सुना दिया है साफ साफ कहा कि वर्तमान सांसत ललन सिंग जो विकास की बात करते हैं वो लोगों के बीच छुपा हुआ तो बिलकुल भी नहीं है साथी अशोक महतो को लेकर कहा कि यह कैसा सनातन धर्म है कि चुनाव लड़ने के लिए इतनी बड़ी उम्र में खरमास में शादी कर लेते हैं ऐसे में सनातन धर्म का अपमान ही हो रहा है और यह अशोक महतो खुद अपराधी हैं जो 20 वर्ष सजा काट कर जेल से बाहर आकर राजनीती में कदम रखे हैं ऐसे में जनता इन पर कितना विश्वास करें बता दे कि मुंगेर में दो प्रत्याशियों के बीच काटे की टकर देखी जा रही है बाहु बलियों की धमक से ललन सिंग और अनिता देवी के बीच मुकाबला रुमान्चक हो गया है तो ऐसे में अब निर्दलिय प्रत्याशी ने भी एंट्री मार ली है हाला की देखने वाली बात होगी कि आखिर मुंगेर की जनता जो मुंगेर लोग सभाश्येतर की जनता है वो आखिर किसका समर्थन करती है और उन सारे खबरों से हम आपको अपडेट करते रहेंगे तब तक के लिए आप देखते रहें दर्श्यूस अगर आपने पितक हमारे यूट्यूब चैयों को सब्सक्राब नहीं किया है तो इसे जड़ सब्सक्राब कर दे इसके साथ ही अगर वीडियो फेस्बुक के माधियम से देख रहें तो पेज को लाइक करना ना भूले